Welcome back to a very very important video दोस्तों। दोस्तों रिसेंटली 25 नवंबर को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक प्रेस रिलीज जो है जारी किया था, जिसमें बताया गया कि PAN 2.0 it is going to be a e governance project. इसका मतलब ये है, आप सभी को पता है कि PAN Card क्या होता है। इट्स अल्फा न्यूमेरिक, उसके सारे डिजिट होते हैं, टेन डिजिट का होता है वो। और हमारा जो income tax department of India that issues it to everybody. ये हमारे इनकम टैक्स के फाइलिंग के लिए काम आता है, आप प्रॉपर्टी खरीदते हो उसके लिए काम आता है, and for all your transaction. तो दोस्तों क्या है pan 2.0, इस video में आपको सारी इंफॉर्मेशन इन डेप्थ देने वाला हूँ, उसके फ़ायदे क्या है। Toward the end of the video कुछ ऐसे सवाल आपके मन में होंगे जो मैं आंसर करने वाला हूँ। तो ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दो। इस वीडियो की शुरुआत अभी हम कर देते हैं। दोस्तों सबसे पहला पॉइंट जो है कि PAN 2.0 it is exactly like a PAN card, मगर ये एक डिजिटल फॉर्म में होगा। In terms of physical card भी आएगा। इस पर एक क्यू आर कोड जारी होने वाला है, जिससे काफ़ी चीज़ें सिंपल हो जाएंगी। एक टाइम था जब आप अगर एक PAN Card apply करो तो आपको घंटों लाइन में रुकना पड़ रहा है, काफ़ी समय लग रहा है, मगर विद pan 2.0 ये प्रोसेस काफ़ी सिंपल होने वाला है, ईजी होने वाला है। चंद मिनटों में ऑनलाइन आपका PAN Card जनरेट हो जाएगा और आपके हाथ में आ जाएगा। शर्त यह है कि आपके पास एक वैलिड आधार कार्ड होना चाहिए। जब आपका ये कार्ड जब अपग्रेड हो जाता है from the regular PAN card to PAN 2.0, जिसमें क्यू आर कोड लग जाता है, आपके काफ़ी सारे जो ट्रांजैक्शन है काफ़ी सीमलेस होंगे, काफ़ी ईजी तरीके से होंगे, मतलब इसमें पेपर वर्क जो है काफ़ी कम हो जाएगा। सेकेंड फैक्टर है real time verification. With PAN 2.0 जब कभी भी आप एक लोन अप्लाई करो या आप एक बैंक अकाउंट ओपन करिए, basically any kind of financial transaction, आपके detail on the spot easily verify हो जाएंगे। आपके जितने भी डॉक्यूमेंटेशन होंगे वो जगह पे वेरीफाई हो जाएंगे इंस्टेंटली, ताकि आपका सारा process of opening a bank account या loan will be super fast. इसका और फ़ायदा ये है कि दोस्तों आपका प्रोसेस तो स्पीड अप हो ही रहा है, this is going to be more secure, मतलब फ्रॉड भी नहीं होगा और आपके सारे काम आसानी से हो जाएंगे। थर्ड पॉइंट है दोस्तों यहाँ पे better integration with digital system. अब pan 2.0 से क्या होगा दोस्तों, whenever you are doing any kind of financial transaction आपका लाइफ काफ़ी ये ईजी बना देगा, because this is going to be integrated very smoothly with other system, whether it's your digital wallet, your bank और even your tax filing system. PAN 2.0 से दोस्तों एक फ़ायदा ये कि it is built to connect with all these platform seamlessly. इसका मतलब ये होगा दोस्तों कि काफ़ी जो है एरर होते थे पहले, ये error will be minimal, fast processes, बहुत एफिशिएंट होगा to handle all the transaction, and 2.0 is going to be sync with your digital infrastructure, जिससे आपकी लाइफ काफ़ी ईजी हो जाएगी। मतलब काफ़ी जो बड़े बड़े प्रोसेसेस होते हैं वो कम होके इतने कम हो जाएंगे कि things are going to move fast. जो चीज़ों को दो से तीन दिन लगता था अब वो घंटों में, मिनटों में हो जाएंगे।
हमारा फोर्थ पॉइंट है एनहांस सिक्योरिटी। इसका मतलब ये है कि PAN 2.0 focuses on improve security. मैंने आपसे पहले भी कहा था कि रियल टाइम वेरिफिकेशन होने वाला है हर चीज़ का जो आप करेंगे इन द फ्यूचर, आपके बैंक अकाउंट का या अपना आपका <laughs> लोन व्हाटएवर। दोस्तों इससे क्या होगा कि एक बहुत बड़ा फ़ायदा है कि आपका PAN Card का लोग पहले मिसयूज़ करते थे क्योंकि चीज़ें रियल टाइम नहीं होती थी। अब चीज़ें रियल टाइम वेरिफिकेशन होने के कारण ये जो है प्रोसेस आपका जो है PAN card, it will not be easy for anybody to misuse it दोस्तों। तो ये एक मेरे हिसाब से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है। सबसे पहला सवाल आपके दिमाग में आता होगा कि as existing PAN card holder should we apply for 2.0, the PAN 2.0? तो ये रहा उसका जवाब। Existing PAN card holder may not be required to apply for PAN under the PAN 2.0 project. Holders of older PAN card without QR code may optionally request a new one, but it's not mandatory. ये मैंडेटरी एक्चुअली नहीं, अगर आप कर लेते हैं तो आपको इसके फ़ायदे जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताए, ये सारे फ़ायदे आपको मिलेंगे। And the government has stated that all existing PAN card will remain valid even after the upgrade. मतलब ये PAN 2.0 का अपग्रेड होने के बाद भी जो पुराने PAN Card है, they will continue to run the way they are, वो बंद नहीं किए जाएंगे। दोस्तों पर मेरी फिर भी आपसे विनती है कि अगर हो सकता है आगे जाके अगर आपको आप चाहे तो please upgrade from the regular PAN card to the PAN 2.0। इससे आपको एनहांस सिक्योरिटी मिलेगी, उस पर क्यू आर कोड आएगा, आपके ट्रांजैक्शन सीमलेस होंगे, रियल टाइम वेरिफिकेशन होगा, जो मैंने आपको सारा अभी थोड़ी देर पहले बताया। तो इसके तो फायदे ही फायदे, but the choice remains with you. अब नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि अगर कोई अप्लाई करता है PAN 2.0 के लिए तो उसे ये कार्ड कैसा मिलेगा। तो once you apply for a PAN 2.0, आपके ईमेल एड्रेस पे जो है आपका रजिस्टर्ड ईमेल एड्रेस है उस पे आपको एक सॉफ्ट कॉपी भेज दी जाएगी। If you want a physical card you will have to pay rupees fifty and fifteen rupees, यानी पैंसठ रुपये आपको भरना पड़ेगा फॉर अ फिजिकल कार्ड, जो आपके वेरीफाइड यानी आपके जो घर का एड्रेस जो है रिकॉर्ड में वहाँ आपको ये कुरियर कर दिया जाएगा दोस्तों। This will be only given to people who request for it. Government by default सबके घरों पे या अपने आपके ईमेल एड्रेस पे आपको ये कार्ड नहीं भेज रहा है। Only if you request to upgrade from a regular PAN card to a PAN 2.0, तब जाके आपको ये कार्ड मिलेगा। Otherwise you can continue to use this particular आपका पुराना कार्ड है, आप उसे कंटिन्यू कर सकते हो यूज करने के लिए। Basically PAN 2.0 focuses more for businesses than individual, because businesses में ये काफ़ी काम आता है लोगों को टू मेक फास्टर ट्रांजैक्शन। तो दोस्तों इस video में इतना ही था। इसके बारे में जब डिटेल प्रोसेस आएगा कि how to apply step by step, उस पर हम एक डिटेल वीडियो बना के आपको हमारे चैनल पे ज़रूर बताएंगे। Please share this video with everybody, because PAN card एक बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है, लोगों को इसके बारे में मालूम करना ज़रूरी है कि PAN Card जो पुराना था अब PAN 2.0 भी गवर्नमेंट ने जो इसे इशू करना शुरू कर दिया है। दोस्तों will meet in another video soon.